नमस्कार दोस्तों, Darbhanga Rocks में आपका स्वागत है। कोसी से इस वक्त की बड़ी खबर यह आ रही है कि कोसी से अब सियालदह और दिल्ली का सफ़र आसान होने जा रहा है। जो ट्रेनें कोविड काल में बंद की गई थी वो वापस आ रही हैं। सबसे अहम चीज़ कि मधेपुरा, बनमनखी और पुर्णिया रूट को भी फ़ायदा मिलने जा रहा है। तो पूरी रिपोर्ट देखिएगा किस तरह से अब हाटे बाज़ारे जो सियालदह एक्सप्रेस है वो वापस आ रही है, पुरबिया एक्सप्रेस वापस आ रही है। तो दोहरी खुशी है कोसी और सीमांचल के क्षेत्रों के लिए। तो बड़ी खबर सीमांचल से इस समय यही है कि दो ट्रेन जो अहम ट्रेन है वापस आ रही है। तो पहली ट्रेन की बात कर लेते हैं, सियालदह से सहरसा और जो है 16 और 17 तारीख से चलेगी, यानी कि ये 16 को सियालदह से चलेगी और 17 से सहरसा से चलेगी। और इसके अलावा जो पूर्णिया, बनमनखी और जो रूट है इसमें दो दिन चलेगी ये ट्रेन। तो सबसे अहम बात यह है कि ये जो सहरसा, मधेपुरा और बनमनखी, सरसी और पूर्णिया का जो रूट है उसके थ्रू कटिहार होते हुए सियालदह ये हाटे बाज़ारे जाएगी दो दिन, और वो है बुधवार और शुक्रवार को। और ये जो मानसी और नौगछिया रूट है इसमें बाकी दिन चलेगी, यानी पाँच दिन। तो इस तरीके से सियालदह हाटे बाज़ारे का जो है फ़ायदा दो दिन जो है एक शहर मधेपुरा पूर्णिया को मिलने जा रहा है, बाकी दिन नौगछिया रूट को मिलेगा। तो सबसे बड़ी चीज़ यही है कि सियालदह कोलकाता का सफ़र अब कोसी के लिए आसान होने जा रहा है। इसके अलावा जो एक और ट्रेन, जो अहम ट्रेन आ रही है पटरी पर तेरह तारीख से, वो है पुरबिया एक्सप्रेस, जो दिल्ली से सहरसा आनंद विहार जो है वो सफ़र आसान कर देगी और तेरह से पुरबिया एक्सप्रेस वापस आ रही है। ये भी बड़ी अहम ट्रेन है और इसको भी वापस पटरी पर लाया जा रहा है। आपको बता दें कि तेरह जून से प्रत्येक रविवार और शुक्रवार को ये चलेगी आनंद विहार टर्मिनल से और सहरसा के बीच। आगामी चौदह जून से प्रत्येक सोमवार और शुक्रवार को अगले आदेश तक चलेगी। तो ये अहम चीज़ है कि दोनों ट्रेन वापस आ रही है और कोसी में जो ट्रेन का सूखा था, जो ट्रेनें पहले चल रही थी वो वापस आ रही है। अहम चीज़ यही है। और सबसे अहम चीज़ ये है कि कोविड काल के बाद जो सन्नाटा पसरा था स्टेशनों पर, वो अब रौनक वापस लौट रही है। और उससे भी बड़ी चीज़ जो मधेपुरा और पूर्णिया रूट में जो है वो ट्रेन लौट रही है, तो उनके लिए सियालदह का सफ़र आसान हो जाएगा। लेकिन अहम चीज़ ये है कि दिल्ली का दिल्ली अभी भी दूर है, क्योंकि बहुत सारी ट्रेन मधेपुरा और पूर्णिया को इस समय चाहिए, लेकिन वो मिल नहीं रही है। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। कुछ और वीडियो के साथ हाजिर होंगे। आप देखते रहिए Darbhanga Rocks और हमारा सहयोगी bihar on spot भी। शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद।